नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों, महंगाई को हमको नया ट्रेंड मान ही लेना पड़ेगा क्या? क्योंकि जिस तरीके से महंगाई लगातार दूसरे महीने सेम टू सेम रही है, आरबीआई का जो कंफर्ट जोन था चार में से प्लस दो परसेंट बढ़ जाए, माइनस दो परसेंट हो जाए, तो यहाँ तक आरबीआई को कोई टेंशन नहीं होती थी। लेकिन अभी महंगाई जो है छः दशमलव तीन परसेंट पे चल रही है। पिछले एक महीने का जो डेटा है वहाँ पर भी महंगाई इसी रेट पे रह गई है, जो कि बहुत बड़ा लेवल है, ठीक है, बड़ा लेवल है, क्योंकि आरबीआई इसको COMFORT ZONE के बाहर मानता है और हम सब रियल लाइफ में फेस भी कर रहे हैं महंगाई। इस महंगाई से दिक्कतें क्या आती हैं स्टॉक मार्केट में, मैंने आपको कई बार समझाया है, फिर से समझा रहा हूँ। जब भी महंगाई वाली चीज़ हमारे सामने आती है तो वहाँ पर होता क्या है, जो प्रोडक्ट बेस्ड कंपनियां हैं उनके प्रोडक्ट्स जो हैं लोग अफोर्ड नहीं कर पाते, तो या तो उनको अपना मार्जिन कम करना पड़ता है या फिर उनकी जब डिमांड कम हो जाती है तो उनको अपने रेवेन्यू पे डेंट लेना पड़ता है। तो ऐसी कंपनियों पे आपको डायरेक्टली फोकस करना है। इसमें मैंने एफएमसीजी पे एक वीडियो बनाई है, जरूर देखिएगा कि एफएमसीजी कंपनियां क्यों नहीं चलेंगी। और ये जो आंकड़ा आया है महंगाई का, ये सच में कंफर्ट वाली फीलिंग नहीं देता। इसलिए आप देखते हो कि बाजार में जरा सी ग्लोबल मार्केट से नेगेटिव न्यूज आती है, तुरंत हम गिरने को एकदम तैयार लगता है कि हम एकदम तैयारी बैठे हैं गिरने के लिए। बाकी अगर आप जाकर अमेरिका की बाजार देखोगे, डाउ फ्यूचर्स वहाँ पर फिर से धमाका कर रहे हैं, बहुत बेहतरीन लेवल पे जाकर ट्रेड कर रहे हैं। इवन जो वहाँ पर शुक्रवार को ट्रेडिंग हुई थी धमाकेदार, उसके बाद सोमवार को भी धमाकेदार ट्रेडिंग हो रही है। लेकिन हमारी बाजार जो है ऊपर खुलती है और सर्वाइव नहीं कर पाती है, लगभग लगभग फ्लैट ही क्लोजिंग दे पाती है। महंगाई का डर थोड़ा सा तो लग रहा है बाजार को। बाकी अपना रुपया भी एक बार कोशिश किया था आज संभल जाए, लेकिन ट्रेडिंग खत्म होने तक ये भी लगभग लगभग फ्लैट ही क्लोज हुआ। crude oil में जो हमको एक छोटा सा डेंट देखने को मिला था अपने देश के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि यहाँ से भी महंगाई कंट्रोल हो सकती है। बाकी crude oil भी जो तिरपन सौ रुपये के आसपास आ गया था, वो वापस पचपन सौ बीस, पचपन सौ तीस रुपये के आसपास चला गया है, जो कि वही संकेत दे रहा है कि क्रूड से हमको कोई संकेत नहीं मिल रहे हैं कि वहाँ पर कोई हमको राहत दिखाई दे। तो बाज़ार के लिए माहौल अगर हम महंगाई पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ठीक नहीं है, क्योंकि कहीं से भी हमको ऐसा संकेत नहीं मिल रहा है कि महंगाई अभी कंट्रोल में आएगी। देखते हैं आरबीआई आगे क्या कदम उठाता है, क्या रेट बढ़ने वाले हैं। उम्मीद तो इसकी बहुत कम है, क्योंकि अगर ऐसा करेंगी दुनिया भर की सरकारें तो उनको खुद अपने यहाँ के लोगों को की तकलीफ दिखने चालू हो जाएगी। आप क्या सोचते हो, क्या रेट बढ़ा देना चाहिए महंगाई को हैंडल करने के लिए, या फिर कोई और चारा हो सकता है? जल्द ही इन डेप्थ एनालिसिस वीडियो लाएंगे, कल की बाजार वाली वीडियो भी जल्दी आएगी। अभी के लिए इतना, मिलेंगे फिर से, नमस्कार।